बच्चों, इस वीडियो में मैं आप लोगों से डिस्कस करने जा रहा हूँ errorsofprinciple, यानी ऐसी एरर्स जहाँ पर अकाउंटिंग कंसेप्ट्स या अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स की गलती की वजह से अकाउंटेंट गलती कर देता है। वो ट्रांजैक्शन के नेचर को नहीं समझ पाता है कि, कि वो कैपिटल नेचर की है या फिर रेवेन्यू नेचर की है। ठीक है ना, किसी खर्चे को एक्सपेंस में काउंट करना है या एसेट में काउंट करना है उसको ये नहीं पता है। तो ऐसे में वो जो चीज़ एसेट में काउंट होनी चाहिए उसे एक्सपेंस में काउंट कर देता है। इसका उल्टा भी कर सकता है, किसी एक्सपेंस में काउंट होने वाली चीज़ को एसेट में काउंट कर लेता है। तो ऐसी गलतियों को कहते हैं errorofprinciple. ये टू साइडेड एरर्स होती हैं बच्चों, क्योंकि इनकी वजह से भी ट्रायल बैलेंस की मैचिंग पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ट्रायल बैलेंस फिर भी मैच करेगा इनकी प्रेजेंस के होने के बावजूद भी। ठीक है बच्चों, तो आइए कुछ पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं related to errorofprinciple. एक पॉइंट आपको सामने नजर भी आ रहा है, furniture purchase for rupees two thousand has been debited to purchases account. तो बच्चों, फर्नीचर की परचेज परचेज अकाउंट में नहीं जानी चाहिए, क्योंकि परचेज अकाउंट में जाती है गुड्स की परचेज, मगर ये तो फर्नीचर है, फर्नीचर गुड्स नहीं है। अगर क्वेश्चन में जब तक कहा ना जाए कि फर्नीचर में ही वो बिजनेसमैन डील करता है, तब हम फर्नीचर को गुड्स नहीं मानते, दूसरी टेंजिबल एसेट मानते हैं। ठीक है, तो केवल गुड्स की परचेज को ही, अ, परचेजेज अकाउंट में लिखना चाहिए था, मगर हमारे अकाउंटेंट ने फर्नीचर की परचेज को परचेज अकाउंट में लिख लिया। तो इसको ठीक करने का तरीका बहुत ही आसान होता है बच्चों, कि परचेजेस को आप जो है क्रेडिट कर दीजिए, क्योंकि परचेज को कम करना है तो उसे क्रेडिट करना पड़ेगा, फर्नीचर को बढ़ाना है तो वो डेबिट करना पड़ेगा। ठीक है, और जिस भी क्रेडिटर से खरीदा होगा, तो चाहे आपने फर्नीचर खरीदा हो चाहे प-, गुड्स खरीदे हो, उसे तो क्रेडिट ही किया होगा। तो गलती उस पर्सन के यहाँ बिल्कुल भी नहीं है, सिंपली फर्नीचर और परचेज के बीच की बात है। फर्नीचर को बढ़ाइए, डेबिट करिए, परचेज को कम करिए, क्रेडिट करिए, दो दो हज़ार से ये एंट्री बन जाएगी और इस तरह से ये गलती रेक्टिफाई हो जाएगी। ठीक है बच्चों, आइए एक और ट्रांजैक्शन देख लेते हैं और समझते हैं इसको और अच्छी तरह से, errorofprinciple को। बच्चों, इस ट्रांजैक्शन में ये कहा गया है कि rupees six thousand paid to X as salary was debit to X's account. तो सैलरी आपने एक्स को पे करी है, ठीक है बच्चों, तो कायदे से, अ, जो है डेबिट किसको होना चाहिए था, सैलरी को, क्योंकि जब भी हम कोई एक्सपेंस पे करते हैं तो एक्सपेंस को डेबिट किया जाता है, ना कि उस पर्सन को जिसको वो एक्सपेंस पे किए गए हैं। ठीक है, चाहे सैलरी हो चाहे रेंट हो।
ठीक है बच्चों, या कोई और खर्चा हो तो हम एक्सपेंस को डेबिट किया करते हैं, मगर यहाँ पर इन्होंने पर्सन को डेबिट कर दिया है। तो जो अकाउंटेंट है उसने पर्सन को डेबिट कर दिया इंस्टेड ऑफ एक्सपेंस। उसने ये सोचा होगा कि हम किसी क्रेडिटर को पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है, और क्रेडिटर को जब पेमेंट करेंगे तो क्रेडिटर डेबिट हो जाता है, ठीक है बच्चों। मगर ये तो एक सिंपली एक्सपेंस का पेमेंट है, तो एक्सपेंस को डेबिट होना चाहिए था, ना कि उस पर्सन को। तो इसको करेक्ट करने के लिए आप सैलरी को डेबिट कर दीजिए और एक्स को क्रेडिट कर दीजिए, ठीक है बच्चों, और एंट्री बन जाएगी salaries account debit to X's account six thousand six thousand. अब सैलरी पे की होगी हमने कैश में, तो चाहे हम एक्सपेंस पे करें चाहे किसी क्रेडिटर को पे करें, कैश तो क्रेडिट ही हुआ होगा इन एनी केस, तो कैश में कोई गलती नहीं है, इसलिए रेक्टिफाइंग एंट्री में उसका नाम नहीं आएगा। एंट्री बनेगी salaries account debit to X account, ठीक है बच्चों, ये देख लीजिए आप एंट्री। तो इस तरह से ये एरर हमारी रेक्टिफाई हो गई। आइए एक और पॉइंट देख लेते हैं। इस ट्रांजैक्शन को देखिए बच्चों, wages paid rupees five thousand for installation of a machinery was debit to wages account. तो आपने मशीनरी के इंस्टॉलेशन पे जो वेजेस पे करे हैं वो आप वेजेस अकाउंट में नहीं डालेंगे, ठीक है बच्चों, उसको डालना चाहिए आपको मशीनरी अकाउंट में, क्योंकि एसेट जब तक आपके काम करने लायक नहीं बन जाती है, जब तक वो रेडी फॉर यूज़ नहीं हो जाती है, तो उस पर जो भी खर्चा किया जाता है उसको आप एसेट की कॉस्ट में ही काउंट करते हैं, ठीक है बच्चों। अगर ये वेजेस हमने गुड्स बनाने के लिए या बिजनेस के रेगुलर वर्क के लिए पे करे होते तो ये वेजेस अकाउंट में ही जाता, मगर ये वेजेस मशीन को इंस्टॉलेशन करने के लिए पे करे गए हैं तो इसको मशीनरी अकाउंट में डेबिट करना चाहिए था, ना कि वेजेस अकाउंट में, ठीक है बच्चों। अब चाहे आपने वेजेस पे करा हो या मशीन के लिए पे करा हो, तो पेमेंट तो कैश में ही हुआ होगा, तो कैश तो दोनों ही केस में क्रेडिट ही हुआ होगा, तो गलती कैश की नहीं है, ठीक है। सिर्फ मशीनरी और वेजेस के बीच की बात है। मशीनरी को बढ़ा दीजिए और वेजेस को कम कर दीजिए, एसेट बढ़ेगी तो डेबिट हो जाएगी और एक्सपेंस कम होगा तो क्रेडिट हो जाएगा। और एंट्री फाइव थाउजेंड से बनेगी, machinery account debit to wages account five thousand five thousand. Clear बच्चों? उम्मीद करता हूं कि आपको ये तीनों पॉइंट जो मैंने डिस्कस करे हैं related to errorofprinciple वो अच्छी तरह समझ में आए होंगे। आइए एक और पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। फर्नीचर की सेल जो कि दस हजार रुपये थी उसको सेल्स बुक में रिकॉर्ड कर लिया गया। तो बच्चों फर्नीचर एक एसेट है और एसेट की सेल को हम सेल बुक में रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं।
फर्नीचर की सेल को हम सेल्स बुक में तभी रिकॉर्ड कर सकते जब हम फर्नीचर में ही डील कर रहे होते या हमारा बिजनेस जो है वो फर्नीचर में ही डील कर रहा होता, तब फर्नीचर उसके लिए गुड्स होता। लेकिन अगर क्वेश्चन में मेंशन नहीं है तो हम फर्नीचर को गुड्स नहीं मानते हैं, एक टेंजिबल एसेट ही मानते हैं। और सेल्स बुक में केवल गुड्स की सेल को ही रिकॉर्ड किया जाता है, ठीक है। तो ये फर्नीचर की सेल सेल्स बुक में रिकॉर्ड नहीं होनी चाहिए थी, यानी सेल को नहीं बढ़ाना चाहिए था, ठीक है बच्चों। यहाँ पे एक चीज़ और क्लियर कर दूं मैं, हमने जिस भी पर्सन को सेल करी होगी फर्नीचर की, उस पर्सन का इसमें कोई रोल नहीं है इसकी रेक्टिफाइंग एंट्री में, क्योंकि वो तो इन एनी केस डेबिट ही होना था, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे बात केवल फर्नीचर और सेल्स के बीच की है। आपको सेल को कम करना है और साथ साथ फर्नीचर को भी कम करना है, क्योंकि फर्नीचर बिक गया है। सेल कम होती है तो वो डेबिट कर दी जाती है और एसेट कम होती है तो वो क्रेडिट कर दी जाती है। तो इसकी रेक्टिफाइंग एंट्री बनेगी बच्चों, sales account debit to furniture account, ठीक है बच्चों, क्लियर बच्चों ये। तो इस तरह से errorofprinciple को करेक्ट किया जाता है। errorofprinciple को आप समझिए बच्चों कि ये वो ट्रांजैक्शंस होती हैं या वो उस तरह की एरर्स होती हैं जहाँ पर आप ट्रांजैक्शन के नेचर को नहीं समझ पाते हैं। जो अकाउंटेंट है उसने ट्रांजैक्शन के नेचर को नहीं समझा होगा, उसने कैपिटल एक्सपेंडिचर को रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में जो है कंसिडर कर लिया होगा, या फिर एक रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को कैपिटल एक्सपेंडिचर में काउंट कर लिया होगा, पर्सनल एक्सपेंस को बिजनेस का एक्सपेंस कंसिडर कर लिया होगा, ठीक है, या फिर बिजनेस के एक्सपेंस को पर्सनल एक्सपेंस समझ लिया होगा। तो कुछ इस तरह की एरर्स को जो है हम errorofprinciple कहते हैं और सुधारने का तरीका बड़ा ही आसान होता है। जिस अकाउंट को, जिस हेड को उसकी जिस जगह आना चाहिए था उसको उस जगह पहुंचा दो और उसकी जगह जो दूसरा अकाउंट हेड यूज़ हो गया है उसको अपोजिट साइड लिख दो, ठीक है बच्चों। तो इस तरह से ये errorofprinciple rectify की जाती हैं। ये टू साइडेड एरर्स होती हैं because इनकी वजह से ट्रायल बैलेंस फिर भी मैच कर जाता है, ठीक है, क्लियर बच्चों।